संभल में नखासा थाना शेत्र के केशुपुर भिंडी गाउं में पत्नी ने अपने ही पत्ती की गला घोट कर हत्या कर दित जिसका आडियो वाइरल होने के बाद पोलिस ने आरोपी पत्नी को ग्रफतार करके जेल भेज दिया है जानगारी के मताबिक अमरोहा जिला के रहरा थाना शेत्र के चीला पत्रा गाउं निवासी चंद्रपाल ने अपनी बेटी शिवानी की शादी केशुपुर भिंडी गाउं के रहने वाले 24 वर्षी कोमल के साथ 5 माह पहले की थी लेकिन शादी के बाद सही दोनों के बीच जगडा होता रहता था वहीं बीते सोमुआर को देर शाम भी पत्य पत्नी में जगडा हुआ था लेकिन परीजनों ने दोनों को शांत करा दिया था इसके बाद दोनों कमरे में चाकर सो गए जब की मंगलवार को पत्मी सुबा उठ गई लेकिन कोमल नहीं जगा तो परीजनों ने उसे आवाज दी जब कमरे में किसी तरह की हलचल नहीं हुई तो कमबल हटा कर देखा तो उसके मूँ से ज़ाग निकल रहा था आनन फानन में परीजन उसे अस्पतार लेकर पहुचे जहां डॉक्टरों ने कोमल को मृत घोशित कर दिया वहीं पत्ती की मौत के बाद शिवानी ने थैले में जेवरात रखकर भागनी की कोशिश की लेकिन महिलाओं ने उसे पकड़ लिया जिसके बाद मृतक के परीजनों को नखासा थाना पुलिस ने मृतक कोमल की पत्नी शिवानी को हिरासत में लेकर ठाने ले आई जहां पूचताच में शिवानी ने बताया कि वो ये शादी नहीं करना चाहती थी महीं शादी के बाद वो किसी और से बात करते जो उसके पती कोमल को पता चल गई और उसको कि मृतक के परिजनों की तहरीर पर पत्नी शिवानी की खिलाफ मामला दर्ज कर उसे जेल भेज दिया गया है वहीं पोस्ट मॉटम रिपोर्ट में भी गला दवाने से हत्या का होना आया है इनका आरोप है कि आपने इनकी खिया किया है उसके बारे माप के के लहें? मोट कैसे हो और इनकी कोई भी मारी थी उनके लिए विपाल फिल है भी मारी थी या थी है वी मारी थी है आप पिज़दिया अपने ज antarni कर गयानी के लिए nen holy आप विल हिल दुज़ए झाल झाल